आज श्रावण शुक्ल एकादशी बुधवार 18 अगस्त 2021 है। आज प्रभु श्री जी में पवित्रा एकादशी का उत्सव है। आप सभी को खूब खूब बधाई। श्री जी की सेवा प्रणालिका के अनुसार राग भोग एवं श्रृंगार के साथ श्री जी के दर्शन करते हैं।
नमामि यमुनामहं सकलसिद्धिहेतुं मुदा। मुरारिपदपङ्कज स्फुरद्मन्दरेणुत्कटा।
जय श्री कृष्ण। आप देख रहे हैं Divya Shankhnaad. मैं भाविका जोशी आप सभी का स्वागत करती हूँ।
यह जो दर्शन आप कर रहे हैं यह आज के पवित्रा एकादशी के प्रभु Shrinathji के दर्शन हैं, जिसके बारे में विस्तृत विवरण हम कल की प्रस्तुति में दे चुके हैं। यदि आप दर्शन नहीं कर पाए हैं तो वीडियो के अंत में इसका लिंक दिया है। श्री जी की सेवा प्रणालिका में पवित्रा क्यों धराते हैं, आइए इसका भाव देखते हैं। और पवित्रा द्वादशी जो कि Pushtimarg का प्राकट्य दिवस भी कहा जाता है, उसकी भावना के साथ प्रभु श्री जी के द्वादशी के दर्शन करते हैं।
संवत 1494 की श्रावण शुक्ल तीज से भागवत पारायण प्रारंभ कर आज श्रावण शुक्ल एकादशी को पूर्ण की थी श्री वल्लभ ने। आप देवी जीवों के लिए चिंतित थे। तभी मध्य रात्रि को स्वयं ठाकुर जी ने प्रकट होकर श्री महाप्रभु जी को देवी जीवों को ब्रह्म संबंध देने की आज्ञा दी। श्री महाप्रभु जी ने श्री गोवर्धन नाथ जी को 360 तारों का जनेऊ जिसे पवित्रा कहते हैं अंगीकार करवाया, मिश्री का भोग अरोगाया। Pushti मार्गीय जीवों के लिए यह बहुत ही विशिष्ट दिवस है। आज सर्वप्रथम श्री दामोदर दास जी हरसानी जी को ब्रह्म संबंध प्राप्त हुआ और समस्त जीवों के लिए ब्रह्म संबंध का Pushti पथ आलोकित हुआ। अर्थात Pushtimarg ब्रह्म से संबंध का मार्ग है, ब्रह्म को प्राप्त करने का मार्ग है। Pushtimarg के इस प्राकट्य दिवस की आप सभी को बहुत बहुत बधाई। आइए ब्रह्म संबंध के विषय में थोड़ा सा जानते हैं, जो Pushtimarg का मूल आधार है और यह आधार प्रभु आज्ञा से है। अपनी आज्ञा में प्रभु ने श्री महाप्रभु जी से कहा है कि आप जिन जीवों का संबंध मुझसे कराओगे उन्हें आप भले छोड़ दोगे, लेकिन मैं कभी भी नहीं छोड़ूंगा। यह आज्ञा करते हुए प्रभु श्री गोवर्धन धर ने महाप्रभु श्री वल्लभाचार्य जी को ब्रह्म संबंध का मंत्र प्रदान किया।
और आज्ञा की कि जिस भी जीव को आप यह मंत्र देंगे उसके समस्त दोष निवृत्त हो जाएंगे। इसी समय श्रीमद् वल्लभाचार्य जी ने मधुराष्टकम ग्रंथ की रचना की। इस समस्त घटनाक्रम को प्रभु श्री ने सिद्धांत रहस्य ग्रंथ में प्रतिपादित किया है। ब्रह्म संबंध विवाहवत संस्कार भी कहा जा सकता है, जिसमें जीव का प्रभु से संबंध होता है। प्रभु और जीव का यह संबंध गुरु ही करवाते हैं। अतः पुष्टि मार्गीय समस्त जीवों के लिए सर्वोच्च गुरु श्रीमद् वल्लभाचार्य महाप्रभु जी हैं, जो Pushtimarg के प्रवर्तक हैं। आज दामोदर दास जी हरसानी को प्रथम ब्रह्म संबंध श्री महाप्रभु जी ने करवाया था। अतः आज गुरु को पवित्रा धराने की परंपरा तभी से प्रारंभ हुई। एक और विशेषता है, पवित्रा बारस को श्री महाप्रभु जी को दामोदर दास जी हरसानी के साथ में स्वयं प्रभु श्री गोवर्धन धरन ने भी पवित्रा धराई थी। जिनके हृदय में श्री जी सदैव विराजमान हैं, जिन्होंने Pushtimarg को अपनाया है, उनके लिए गुरु का महत्व क्या है, यह इस घटनाक्रम से प्रतिपादित है। पवित्रा ग्यारस बारस को जो क्रियात्मक सेवा होती है उसे न केवल स्थायी संस्कार के रूप में अपनाएं, बल्कि नव पल्लवों में भी स्थापित करें। न केवल स्थापित करें बल्कि सिंचित भी करें। यह हमारा आधार है। अपने गुरु के प्रति पूर्ण समर्पण भाव रखकर अपने दोषों के निवारणार्थ पवित्रा धराएं। वर्तमान कालखंड एवं घटनाक्रमों के अनुसार यह उल्लेखनीय है कि पाखंडों को अपने विवेक से दूर रखकर केवल श्री वल्लभ पर भरोसा दृढ़ रखें। इसे समझने के लिए आज के ही दिन हुए एक और घटनाक्रम को आप अवश्य जानिए। जब प्रभु श्री गोवर्धन धरन महाप्रभु जी को आज्ञा कर रहे थे, तब श्री दामोदर दास जी हरसानी भी वहां विद्यमान थे। प्रभु आज्ञा के पश्चात प्रातः श्रीमद् वल्लभाचार्य जी ने हरसानी जी से पूछा कि दमला तेने कछु सुन्यो? तब हरसानी जी ने निवेदन किया कि प्रभु, मैंने कुछ सुना तो सही पर समझा कुछ नहीं। अर्थात वह जो भगवद आज्ञा है वह केवल गुरु ही समझा सकते हैं, इसका हमें सदैव ध्यान रखना चाहिए। आप सभी को पवित्रा द्वादशी एवं Pushti के प्राकट्य दिवस की खूब खूब बधाई। जय श्री कृष्ण।
आइए प्रभु Shrinathji के दर्शन कर लेते हैं।
आज प्रभु श्री जी को पिछोड़ा एवं मोर पंख की पन्ना वाली चमकनी चंद्रिका का श्रृंगार धराया जाता है।
पैरत गिरिधर लाल पवित्रा, पैरत गिरिधर लाल।
आज की सेवा भावना के तहत आइए प्रभु श्री जी की साज सज्जा के सर्वप्रथम दर्शन करते हैं। साज सेवा के तहत आज श्री जी में सफेद रंग की मलमल की धोरे वाली सुनहरी जरी की किनारी के हाशिया वाली पिछवाई धराई जाती है। पिछवाई में श्री महाप्रभु जी श्री जी को पवित्रा धरा रहे हैं एवं श्री गुसाई जी मोरछल की सेवा कर रहे हैं, ऐसा सुंदर चित्रांकन किया गया है। गादी और तकिया के ऊपर सफेद बिछावट की जाती है। स्वर्ण की रत्न जड़ित चरण चौकी हरी मखमल वाली आती है। पीठिका के ऊपर व इसी प्रकार पिछवाई के ऊपर रेशम के रंग बिरंगे पवित्रा धराए जाते हैं। वस्त्र सेवा में श्री जी को आज गहरे गुलाबी रंग की मलमल का रुपहरी किनारी से सजाया हुआ पिछोड़ा धराया जाता है। ठाड़े वस्त्र हरे रंग के धराए जाते हैं। श्रृंगार एवं आभरण सेवा के दर्शन करें तो श्री जी को आज छोटा हल्का श्रृंगार धराया जाता है। कंठहार, बाजूबंद, पोची आदि सभी आभरण पन्ना एवं सोने के धराए जाते हैं। एक कली की माला जी धराई जाती हैं। तो प्रभु के श्रीमस्तक पर पतंग की रंग की छज्जेदार पाग के ऊपर सिर पेच, लूम, मोर पंख की पन्ना वाली चमकनी चंद्रिका एवं बाईं ओर शीश फूल धराया जाता है। श्री कर्ण में प्रभु के आज पन्ना के चार कर्ण फूल धराए जाते हैं। श्वेत पुष्पों की रंग बिरंगी थाक वाली दो माला जी एवं विविध प्रकार के रंग बिरंगे पवित्रा माला जी के रूप में धराए जाते हैं। श्रीहस्त में कमल छड़ी, पन्ना के वेणु जी एवं वैत्र जी धराए जाते हैं। प्रभु के श्री चरणों में पेंजनिया, नूपुर व बिछियाँ उत्सववत धराई जाती हैं। खेल के साज में आज पट गुलाबी गोटी छोटी सोने की आती है। आरसी प्रभु श्रृंगार में आज लाल मखमल की एवं राजभोग में सोने की डंडी वाली दिखाई जाती है। राग सेवा के तहत आज मंगला में प्रेंख पर्यंक शयनम, राजभोग में सब ग्वाल नाचे गोपी गावें, हिंडोरा में आई आई सकल ब्रजनार, झूलत है भामिनी हिंडोरे कमल नयन प्यारो, झूलत ही गोपाल शयन हो बलबलती ही काल गोपाल कीर्तनों का प्रभु के सन्मुख गान किया जाता है।
संध्या आरती में श्री मदन मोहन जी डोल तिवारी में चांदी के हिंडोलने में झूलते हैं। उनके सभी वस्त्र व श्रृंगार श्री जी के जैसे ही होते हैं। श्री नवनीत प्रिया जी भी चांदी के ही हिंडोलने में विराजित होकर झूलते हैं। श्री जी सेवा का अन्य सभी क्रम नित्य अनुसार ही रहता है,
ही रहता है, जिसमें भोग सेवा के दर्शन करें तो श्री जी को दूध घर, बाल भोग, शाक घर व रसोई में सिद्ध की जाने वाली सामग्रियों का नित्य नियमानुसार भोग रखा जाता है। तो पान घर की सेवा के तहत प्रभु श्री जी को तांबुल बीड़ा आरोगाए जाते हैं। मंगला, राजभोग एवं आरती तथा शयन दर्शनों में प्रभु की आरती उतारी जाती है। आइए अब प्रभु Shrinathji में कल हुए हिंडोलना मनोरथ एवं Pushtimarg की तृतीय पीठ द्वारिकाधीश जी मंदिर कांकरोली में हुए हिंडोलना मनोरथ के दर्शन कर लेते हैं।
पैरन को दीन आयो पवित्रा, पैरन को दीन आयो पवित्रा। केसर कुम कुम रस रंग बागो, कुंदन हार बनायो। पैरन को दीन आयो पवित्रा। जय जयकार होत वसुधा पर।
दर्शन कर लेते हैं। अब Pushti सृष्टि से दर्शन करते हैं।
पैरन को दीन आयो पवित्रा, पैरन को दीन आयो पवित्रा।
केसर कुमकुम रस रंग बाय कुंदन हार बनायो पैरन को दीन आयो पवित्रा। जय जयकार होत वसुधा पर, जय जयकार होत वसुधा पर, सुर मुनि मंगल गायो। पतित पवित्र किए सुख सागर, सूरदास यश गायो। पैरन को दीन आयो पवित्रा, पैरन को दीन आयो पवित्रा। जय जयकार होत वसुधा पर, सुर नर मुनि गायो, सुर मुनि मंगल गायो। पतित पवित्र किए सुख सागर, सूरदास यश गायो। पैरन को दिन आयो पवित्रा, पैरन को दिन, पैरन को दिन, पैरन को दिन आयो पवित्रा। आ आ
हृदय
आ
मृग
पैरन गिरिधर लाल पवित्रा परत गिरिधर लाल परत गिरिधर लाल पवित्रा परत गिरिधर लाल। तीनों लोक पवित्र किए हैं श्रीधर नयन विशाल। परत गिरिधर लाल पवित्रा परत गिरिधर लाल। कहाँ कहो अंग अंग की बानिक उर राजत वनमाल। विष्णुदास प्रभु गोकुल महिया विहरत बाल गोपाल पवित्रा परत गिरिधर लाल पवित्रा परत गिरिधर लाल। कहाँ कहो अंग अंग की बानिक उर राजत बनमाल। विष्णुदास प्रभु गोकुल मैया विहरत बाल गोपाल पवित्रा परत गिरिधर लाल पवित्रा परत गिरिधर लाल परत गिरिधर लाल पवित्रा परत गिरिधर।
परत गिरिधर परत गिरिधर लाल।
आज नंद राय के आनंद भयो। राग सारंग।
आ आ आ हेरी हे भैया हो आज नंद राय के आनंद भयो। हेरी हे
भैया हो आज नंद राय के आनंद भयो।
नाचत गोपी करत कुलाल,
नाचत गोपी करत कुलाहल,
नाचत गोपी करत कुलाहल,
नाचत गोपी करत कुलाहल।
मंगल चार ठयो,
मंगल चार ठयो।
ओ हेरी हे हो भैया हो आज नंद राय के आनंद भयो।
हेरी हे भैया हो आज नंद राय के आनंद भयो।
राती पीली चोली पहरे,
राती पीली चोली पहरे,
राती पीली चोली पहरे,
राती पीली चोली पहरे।
नौतन झूमक सारी,
नौतन झूमक सारी,
हाँ नौतन झूमक सारी,
नौतन झूमक सारी।
हाँ चोबा चंदन अंग लगाए,
चोवा चंदन अंग लगाए,
चोवा चंदन अंग लगाए।
चोवा चंदन अंग लगाए।
हाँ सेंदूर मांग संभारी,
सेंदूर मांग सवारी,
हाँ सेंदूर मांग संभारी।
सेंदूर मांग सवारी।
हेरी हे हो
भैया हो आज नजराय के आनंद भयो। हेरी हे भैया हो आज नजराय के आनंद भयो।
माखन दूध दयो भर भाजन,
माखन दूध दयो भर भाजन,
माखन दूध दयो भर भाजन।
माखन दूध दयो भर भाजन।
सकल ग्वाल ले आए,
सकल ग्वाल ले आए।
हाँ सकल ग्वाल ले आए,
सकल ग्वाल ले आए।
हाँ बाजत बैन पखावज महुवर,
बाजत बैन पखावज महुवर।
हाँ बाजत बैन पखावज महुवर।
बाजत बैन पखावज महुवर।
हाँ गावत गीत सुहाये,
गावत गीत सुहाए।
हाँ गावत गीत सुहाये,
गावत गीत सुहाए।
ओ हेरी हे हो भैया हो आज नजरा आय के आनंद भयो।
हेरी हे भैया हो आज नजराय के आनंद भयो।
हरद धूप अक्षत दधि कुम कुम,
हरद धूप अक्षत दधि कुम कुम।
हरद धूप अक्षत दधि कुम कुम।
हरद धूप अक्षत दधि कुम कुम।
आंगन बाड़ी कीच,
आंगन बाड़ी कीच।
हाँ आंगन बाड़ी कीच।
आंगन बाड़ी कीच।
हाँ।
हसत परस्पर प्रेम मुदित मन,
हसत परस्पर प्रेम मुदित मन,
हसत परस्पर प्रेम मुदित मन।
हसत परस्पर प्रेम मुदित मन।
लाग लाग भुज बीच,
लाग लाग भुज बीच,
हाँ लाग लाग भुज बीच।
लाग लाग भुज बीच।
हेरी हे हो भैया हो, आज नद राय के आनंद भयो।
हेरी हे भैया हो, आज नंद राय के आनंद भयो।
चाहूं वेद ध्वनि करत महामुनि,
चहु वेद ध्वनि करत महामुनि।
पंच शब्द ढम ढोले।
पंच शब्द ढम ढोल।
चाहूं वेद ध्वनि करत महामुनि,
चहु वेद ध्वनि करत महामुनि।
पंच शब्द ढम ढोले।
पंच शब्द ढम ढोल।
हाँ परमानंद बढ़ो गोकुल में,
परमानंद बढ़ो गोकुल में।
हाँ परमानंद बढ़ो गोकुल में।
परमानंद बढ़ो गोकुल में।
आनंद हृदय कलोल,
आनंद हृदय कलोल।
हाँ आनंद हृदय कलोल।
आनंद हृदय कलोल।
हेरी हे हो भैया हो, आज नंद राय के आनंद भयो।
हेरी हे भैया हो, आज नंद राय के आनंद भयो।
हेरी हे भैया हो, आज नंद राय के आनंद भयो।
हेरी हे भैया हो, आज नंद राय के आनंद भयो।
चाहूं वेद ध्वनि करत महामुनि,
चाहूं वेद ध्वनि करत महामुनि।
चाहूं वेद ध्वनि करत महामुनि।
चाहूं वेद ध्वनि करत महामुनि।
पंच शब्द डम ढोल,
पंच शब्द ढम ढोल,
हाँ पंच शब्द डम ढोले,
पंच शब्द ढम ढोल,
परमानंद बढ़ो गोकुल में,
परमानंद बढ़ो गोकुल में,
हाँ परमानंद बढ़ो गोकुल में,
परमानंद बढ़ो गोकुल में,
आनंद हृदय कलोले,
आनंद हृदय कलोल,
आनंद हृदय कलोले।
आनंद हृदय कलोल।
हेरी है हो भैया हो आज नंद राय के आनंद भयो,
हेरी है भैया हो आज नंद राय के आनंद भयो। हेरी है भैया हो, हेरी है भैया हो, हेरी है भैया हो आज नंद राय के आनंद भयो।
हो भैया हे भैया आनंद भयो। ब्रज मंडल आनंद भयो, ब्रज मंडल आनंद भयो। प्रगट श्री मोहन, प्रगटे श्री मोहन लाल, ब्रज मंडल आनंद भयो। ब्रज युवती चली भेंट ले, हाथन कंचन, हाथन कंचन थार, ब्रज मंडल आनंद भयो। प्रगटे श्री मोहन, प्रगटे श्री मोहन लाल, ब्रज मंडल आन। जाय जुरे नदुराय के। बांधी बंदन बांधी बंदन वार जाए जुरे।
जान लेते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में बताइए और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। देखते रहिए Divya Shankhnaad. धन्यवाद।
Divya Shankhnaad के लिए कृष्ण कन्हैया सनाढ्य के साथ कैलाश पालीवाल, कुलदीप शर्मा, राजू भाई सनाढ्य, कमलेश पालीवाल, अनिरुद्ध देवपुरा, जतिन सनाढ्य और कांकरोली से गौरव पालीवाल की प्रस्तुति। कीर्तन श्री गिरधर गोपाल जी महापावाला काका सा एवं रवि गोपाल जी महापावाला कीर्तन समाज नागपुर से साभार। Pushti सृष्टि के दर्शन भेजने वाले सभी वैष्णवों का विशेष आभार। जय श्री कृष्ण।